नमस्कार दोस्तों, आज मैं स्टेटर पैनल सिंगल फेज के बारे में बताएंगे, जो बीएमएस से भी ऑपरेट हो सकता है और मैनुअली। ये किस लिए लगाया जाता है, जैसे वेंटिलेशन फैन हो गया, एडजस्ट फैन हो गया, तो वहाँ पर स्विच द्वारा नहीं किया जाता है। जैसे फॉल सीलिंग के ऊपर में पैनल इंस्टॉल किया जाता है या और कहीं भी हाइड एरिया में लगाया जाता है, तो इसलिए इस कॉन्टेक्टर द्वारा बीएमएस सिस्टम में लिया जाता है। तो इसमें क्या है, एक फेज और एक न्यूट्रल इनकम आ रहा है आपका कॉन्टेक्टर, मतलब एमसीबी में, सॉरी एमसीबी में आ रहा है टेन एम्पियर का एमसीबी में। वहाँ पर एक आपका एक्जुलरी कॉन्टेक्टर दिया हुआ है जो लिखा हुआ के एटीन के नाइनटीन, तो वो आपका ट्रिप स्टेटस है, ठीक है। उसके बाद वहाँ से डबल जो केबल जा रहा है, एक रेड का एक न्यूट्रल का, तो रेड का जो न्यूट्रल है एक चल गया मोटर पे और एक चल गया आपका सिक्स एम्पियर का एमसीबी में। वहाँ से आपका आउटपुट जा रहा है फायर इंटरलॉकिंग, वहाँ से फिर एक लूप केबल जंपर डाल के दे देना है अगर फायर इंटरलॉक का सिस्टम नहीं लेते, और सीधा ले जाके आपका सिलेक्टर स्विच ऑटो मैनुअल का। वहाँ से जब आप अगर ऑटो में देना चाहते हैं तो जैसे एट लिखा हुआ और नीचे सेवन है, तो यहाँ से हमारा बी एम एस एट से एक B M S cable single जाएगा, फिर रिटर्न एक आएगा सेवन में। तो जैसे ये सेवन में देंगे तो ये आपका कॉन्टेक्टर ऑन हो जाएगा, ये मोटर चालू हो जाएगा। फिर अगर मैनुअली इसको ऑपरेट करते हैं तो ऐसे ऊपर में दिया हुआ है, ये फेज है, यहाँ से मैनुअली दे दिए है, सिलेक्टर स्विच में मैनुअली दे दिए, यहाँ आपका पावर आ गया, इंडिकेशन भी ऑन हो गया, एक ही जो इंडिकेटर लगा हुआ वो ऑन हो गया, फिर वहाँ से भी कॉन्टेक्टर ऑन हो गया। और आपका ये इंडिकेटर में और कॉन्टेक्टर में इधर से लूप न्यूट्रल दिया हुआ है, ये मोटर है, कॉन्टेक्टर से आके आउटपुट चल जा रहा है, तो इसलिए बीएमएस सिस्टम में इसको दिया जाता है। अब चलिए पैनल तरफ बात करते हैं। हाँ, पैनल का कुछ सिंबल डिस्क्रिप्शन इस तरह से है। सर्किट ब्रेकर है, मिनिएचर एयर ब्रेकर, कॉन्टेक्टर एक है, और इंडिकेटर लैंप है, ऑटो मैनुअल सिलेक्टर स्विच और flexible power cable wire control wiring दिया हुआ पॉलीकैब का। अब कंट्रोलर पैनल चलते हैं। तो ये पैनल है छोटा मोटा, ठीक है, zero point three seven kilo watt dol stator panel. तो इसमें क्या है, अगर ऑटो में आप देते हैं तो सिस्टम से ऑपरेट कर सकते हैं, सिस्टम से बंद कर सकते हैं। अगर मैनुअली देते हैं तो मैनुअली आपको ऑफ करना होगा। इसमें पुश बटन सिस्टम नहीं है, ये सिलेक्टर स्विच ही ऑन ऑफ कर सकते हैं। अब इसका अंदर में चेक कर लेते हैं। जैसे ड्राइंग में लिखा हुआ था कितना क्या है, फर्स्ट में fire interlocking BMS command, auto manual switch, on off status, उसके बाद आता है लास्ट में trip status, on off command, trip status.
तो जैसे फर्स्ट में था फायर इंटरलॉकिंग, तो फायर इंटरलॉकिंग कैसे आ रहा है, जैसे सिक्स एम्पियर का कंट्रोल के लिए एमसीबी लगा हुआ है, तो वहाँ से देख लीजिए के वन है, के वन आपका फायर इंटरलॉकिंग में नीचे आ रहा है। उसके बाद लूप करके अगर फायर इंटरलॉकिंग सिस्टम लेता है तो यहाँ पर दो केबल जागेगा आपका कंट्रोल रिले मॉडल में फायर अलार्म सिस्टम का जो मॉडल लगाया जाता है वहाँ पर जाएगा। फिर रिटर्न वो एनसी पॉइंट होता है, रिटर्न इसमें टू में आके आपका टू से आपका सीधा सिलेक्टर स्विच में जाता है। जैसे यहाँ पर सिलेक्टर स्विच में टू दिया हुआ है। उसके बाद क्या था seven eight K seven K eight command, जो यहाँ पर जैसे आया है यहाँ से आउटपुट एक ऑटो में रहेगा और मैनुअल में, ऑटो में सेवन रहेगा, मैनुअल में एट रहेगा। तो ये कमांड केबल है सेवन एट। इसका केबल कैसे आया है, वो सिलेक्टर स्विच से एक आया है आपका। आपका के सेवन जो है वो मैनुअली है और के एट आपका ऑटो में है। तो के के एट में जैसे पावर आएगा तो के सेवन में दिया जाएगा। उसके बाद आपका सीधा जाके कॉन्टेक्टर ऑन हो जाएगा, जो के सेवन कॉन्टेक्टर में दिया हुआ। इसके बाद आप बात करते हैं on off status. On off status है कॉन्टेक्टर का, ठीक है। इसमें ऊपर में दिया हुआ है के फोर्टीन और नीचे में दिया हुआ है के फिफ्टीन। ये दोनों केबल जैसे कॉन्टेक्टर ऑन होगा आपको के फोर्टीन के फिफ्टीन में स्टेटस बताएगा। तो बीएमएस सिस्टम से स्टेटर statar panale से लिया नहीं, ये फील्ड साइड से जो डक्ट होता है उसमें से एक डिफरेंट प्रेशर स्विच लगाया गया है कि एयर का जो जब चालू हो जाएगा तब आपका on status बताएगा। उसके बाद है के ट्वेल्व के थर्टीन जो आपका है ऑटो मैनुअल स्टेटस। ये केबल हमारा कनेक्ट हो गया बीएमएस का, इसमें फेरुल डाला गया नहीं है, फेरुल डालाया जाएगा। तो इसका ऑटो मैनुअल सिलेक्टर स्विच से आता है। जैसे यहाँ पर दिया हुआ है आपका ऊपर में के टू है, उसका पीछे में देख लीजिए के थ्री और उस साइड में के थर्टीन और के ट्वेल्व दिया हुआ है। तो यहाँ पर भी के थर्टीन के ट्वेल्व, बस वहाँ से ये सीधा केबल आएगा। जैसे ही ऑटो में चलेगा तो स्टेटस आपको बताएगा, और मैनुअल में चलेगा तो स्टेटस नहीं बताएगा। अब उसके बाद आते हैं आपका ट्रिप स्टेटस। ट्रिप स्टेटस का जो पॉइंट है आपका देख लीजिए एटीन नाइनटीन, नीचे हमारा केबल कनेक्शन हो गया येलो और ब्लू कलर का फैन ट्रिप स्टेटस। तो उसका कैसे फैन ट्रिप की स्टेटस मिले, और जैसे dol stator जो बड़ा वाला पैनल होता है उसमें रिले द्वारा दिया जाता है ट्रिप स्टेटस, इसका इंडिकेशन भी दिया नहीं है, और तो trip status potential free point है। तो एमसीबी में देख लीजिए एक एक्जुलरी कॉन्टेक्टर लगाया गया है।
ये जो आप बायां तरफ दिख रहा है एक जुलरी कॉन्टेक्टर। तो यहाँ से आप देख लीजिए के नाइनटीन है और उसका पीछे में के एटीन। जैसे ही ट्रिप हो गया, अगर लोड ओवरलोड हो गया, ट्रिप हो गया, तो BMS system में आपका बताएगा। और इसमें सिंगल फेज का देख लीजिए दो केबल आया हुआ है, फेज न्यूट्रल, आउटपुट में भी ग्रीन और ब्लू दिया हुआ है। ये BMS system से देने के लिए ये WIRING किया गया रहता है। जो छोटा स्टार्टर पैनल है, वेंटिलेशन फैन हो गया, बाथरूम का एग्जॉस्ट फैन हो गया, इस तरह पैनल को BMS system से ऑपरेट करने के लिए ये बनाया जाता है। धन्यवाद।